हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम करेंगे क्लास सिक्स मैथ और एक्सरसाइज में चार दशमलव छः रहेगी। तो इस एक्सरसाइज में हम वृत्त से संबंधित कुछ प्रश्न करेंगे। तो इन प्रश्नों को करने से पहले हम वृत्त के बारे में समझ लेते हैं, वृत्त होता क्या है। तो देखो वृत्त क्या होता है, इसमें है आपके पास इस तरह से कोई भी आकृति होगी उसे हम वृत्त कहेंगे। इसमें एक बिंदु होता है बीच में, इसे हम केंद्र कहते हैं। क्या कहेंगे? केंद्र ओ। ठीक है, ये वृत्त का केंद्र है, सेंटर बोलेंगे इसे। ठीक है, और इस वृत्त को हम कहेंगे सर्कल इंग्लिश में। इस बिंदु से इसकी दूरी, जो भी इसकी बाउंड्री की दूरी है वो समान होगी, और इस बिंदु से केंद्र से ये वृत्त जितनी भी दूर होगा तो ये इसकी त्रिज्या कहलाती है, त्रिज्या, या इसे रेडियस बोलते हैं इंग्लिश में, या इसे बोलेंगे रेडियस, और इसे हम बोलते हैं केंद्र। ठीक है, ओ बिंदु को क्या बोलेंगे? केंद्र बोलेंगे। ये केंद्र है, और जितनी ये यहाँ से यहाँ तक दूरी है केंद्र से इसकी परिधि की दूरी है, ये होती है त्रिज्या या रेडियस। और जो ये बाउंड्री है इसे हम परिधि बोलते हैं, वृत्त की परिधि, परिधि या सरकमफ्रेंस बोलते हैं इसको इंग्लिश में, सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल। ठीक है, वृत्त की परिधि है ये, और ये त्रिज्या है। और जब ये त्रिज्या यहाँ से आगे इधर बढ़ाते हैं हम, यानी जितनी त्रिज्या ये है उतनी ही हम आगे इसको इधर बढ़ा दें तो ये भी त्रिज्या है रेडियस आर. अब ये दो त्रिज्याएं मिलके एक पूरा डायामीटर बना देती हैं जिसे हम व्यास बोलते हैं। क्या बोलते हैं? व्यास, व्यास या डायामीटर। ठीक है, क्या बोलेंगे इसको? व्यास, व्यास बोलेंगे। ये पूरा व्यास है। कई बार प्रश्न आ जाता है कि व्यास और त्रिज्या में क्या संबंध है। जो त्रिज्या, व्यास जो होता है वो त्रिज्या से दुगुना होता है। व्यास जो होता है वो त्रिज्या से दुगुना। जैसे अगर त्रिज्या दे दी दस तो व्यास बीस होगा, क्योंकि दस जमा दस बीस होता है। ठीक है, अब इसके अंदर जो है वही है जो अंतःग्रह ये जो अंदर होगा और एक बहिर्भाग बाहर होगा, ठीक है। अभ्यंतर अंदर होगा, बहिर्भाग बाहर, इंटरनल एक्सटर्नल या इंटीरियर एक्सटीरियर आता है। फिर उसके बाद आता है आपके पास त्रिज्याखंड। त्रिज्याखंड क्या होता है? जैसे यहाँ से त्रिज्या, एक त्रिज्या ये आ गई, दूसरी त्रिज्या ये आ गई। अब जो ये दो त्रिज्याओं के बीच में जितना भी ये एरिया है, जब दो त्रिज्याओं के और ये परिधि के बीच में जितना भी क्षेत्रफल होता है उसे हम त्रिज्याखंड कहते हैं, त्रिज्याखंड, ठीक है। और एक जीवा होती है, जीवा होती है, ये क्या होगा? त्रिज्याखंड, ठीक है बच्चों। अब जीवा क्या होती है? देखो जीवा जैसे यहाँ पे केंद्र है, अगर मैं इस लाइन को खींच देता हूँ तो ये जीवा है, अगर इस लाइन को खींच देता हूँ ये भी जीवा है। तो किसी भी वृत्त में सबसे बड़ी जीवा उसका व्यास होता है। जो जीवा केंद्र से होके गुजरती है वो सबसे बड़ी जीवा है और उसे हम व्यास बोलते हैं, वृत्त का व्यास। और ये सभी बाकी छोटी जीवाएं होंगी, ये भी जीवा हो सकती है, ये भी जीवा हो सकती है, ये दोनों तरफ से वृत्त को टच होनी चाहिए, ठीक है। और जीवा और ये वृत्त जब जिस क्षेत्रफल को घेर के रखता है उसे हम वृत्तखंड कहते हैं। क्या कहेंगे इसे? इसे बोलेंगे वृत्तखंड, वृत्तखंड, ठीक है। वृत्तखंड में भी एक लघु वृत्तखंड होता है, एक दीर्घ वृत्तखंड होता है। अब जैसे हमारे पास ये वृत्त है एक और, अगर मैं यहाँ जीवा खींच दूं तो ये देखो ये छोटा वृत्त है, ये इसे हम लघु वृत्तखंड कहेंगे, और जो ये बड़ा है इसे हम दीर्घ वृत्तखंड कहेंगे, ठीक है। ये वृत्तखंड का बड़ा पार्ट है और ये छोटा है, तो छोटे पार्ट को हम लघु वृत्तखंड कहेंगे, बड़े को दीर्घ वृत्तखंड कहेंगे। तो चलिए अब हम एक्सरसाइज कर लेते हैं। प्रश्नावली 4.6 है, इसमें हमारे पास आकृति दी गई है और उससे संबंधित प्रश्न उत्तर दिए गए हैं। तो ये आकृति है वृत्त की, हमारे पास आकृति दी गई है तो संलग्न आकृति देखकर लिखिए, यानी जो आकृति हमें दी गई है तो उसमें देखकर हमने ये क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। तो चलिए आकृति बना लेते हैं। तो हमें ये आकृति दी गई है, इसमें देखो एक वृत्त बना हुआ है। तो इसमें क्वेश्चन एक है जो उसका आंसर है क्वेश्चन नंबर ए, वृत्त का केंद्र बताना है क्या है। तो इस वृत्त का केंद्र है ओ। क्या है? ओ, बिंदु ओ, बिंदु ओ इसका क्या है? केंद्र है। ठीक है, तो ए पार्ट का आंसर आ जाएगा ओ। फिर बी का आंसर क्या आएगा देखो, तीन त्रिज्याएं, तीन त्रिज्याओं के नाम लिखने हैं, यानी जो ओ बिंदु से शुरू हो रही है और इस पे बाउंड्री पे कहीं भी मिल रही है तो वो त्रिज्या है। तो तीन त्रिज्याएं हैं ओ ए, ओ बी और ओ सी। ओ ए है, ओ बी है और ओ सी है। ठीक है, तीन त्रिज्याएं हैं। सी पार्ट में देखो क्या पूछा इसने। सी में इसने एक व्यास पूछा है, तो व्यास ये है सीधा, ऐसी कोई भी लाइन जो केंद्र से होके गुजरती है और दोनों तरफ वृत्त को टच करे उसे हम व्यास बोलते हैं या डायामीटर बोलते हैं। तो ये ए सी आ जाएगा, ए सी क्या है? डायामीटर है। फिर उसके बाद है आपके पास एक जीवा। डी पार्ट में देखिए क्या पूछा उसने, उसने कहा है कि एक जीवा बताइए। तो जीवा ये भी हो सकता है और ये डायामीटर भी हो सकता है। तो हमने एक जीवा बताना है तो हम ये ई डी लिख सकते हैं, ई डी। ठीक है, एक जीवा है ई डी। फिर है अभ्यंतर में दो बिंदु। इस वृत्त के अंदर कोई भी दो बिंदु लिखने हैं जो वृत्त के अंदर होने चाहिए। तो एक तो ओ बिंदु है, केंद्र हमेशा अंदर होता है अभ्यंतर में, और एक पी बिंदु है। तो ई भाग में इसका आंसर आ जाएगा आपके पास बिंदु ओ कोमा बिंदु पी। तो इसका ई का ये आंसर है, बिंदु ओ और बिंदु पी। फिर उसके बाद ये कहता है ई का तो ये आंसर आ गया था, एफ का क्या आंसर आएगा देखो, एफ का क्या आंसर आएगा? ये कह रहा है एफ में बहिर्भाग में एक बिंदु, यानी इसके बाहर कोई बिंदु हो, बहिर्भाग में कोई बिंदु हो, देखते हैं चित्र में, तो बाहर तो इसमें कोई भी बिंदु नहीं दिया गया है। ये बिंदु क्यू दिया हुआ है एक, यहाँ पे क्यू बिंदु दिया हुआ है एक बाहर, तो एफ का आ जाएगा बिंदु क्यू जो है वो इसके बहिर्भाग में है, बाहर है, ठीक है। तो एफ का है बहिर्भाग। और जी में पूछा गया है एक त्रिज्याखंड, जी का आंसर क्या है? त्रिज्याखंड बताना है, यानी त्रिज्याओं से घिरा हुआ क्षेत्र बताना है। तो ओ ए बी त्रिज्याखंड है, त्रिज्याखंड है ओ ए बी, ठीक है। और एक वृत्तखंड है, ये वृत्तखंड है, ठीक है। तो वृत्तखंड का क्या नाम है इसमें? तो वृत्तखंड बताना है हमने एक, तो ये आ जाएगा वृत्तखंड, ये एच का आंसर है ई डी। वृत्तखंड क्या है? ई डी है। क्या है? ई डी है एक वृत्तखंड, तो ये आ जाएगा आपके पास। तो ये क्वेश्चन एक कंप्लीट हो चुका है। अब हम क्वेश्चन नंबर दो करते हैं। दो में क्वेश्चनों के आंसर देने हैं कि क्या जो वृत्त का प्रत्येक व्यास उसकी एक जीवा हो होती है, क्या व्यास जो है वृत्त की जीवा हो सकती है? व्यास जो है वृत्त की जीवा हो सकती है। ये व्यास है, तो क्या व्यास जो है वृत्त की जीवा होती है? तो हाँ। तो दूसरे का आंसर ए का भाग हाँ आ जाएगा, हाँ। वृत्त की जो जीवा है वो व्यास होती है और सबसे बड़ी जीवा होती है व्यास। बी का आंसर है आपके पास, क्या वृत्त की प्रत्येक जीवा उसका एक व्यास भी होती है? तो ये कह रहा है कि प्रत्येक जीवा, यानी ये वाली जीवा जो है, क्या ये व्यास होगा? तो ये नहीं होगा, क्योंकि व्यास तो ये है, सबसे बड़ी जीवा व्यास होती है, लेकिन सभी जीवाएँ व्यास नहीं हो सकती, तो इसका उत्तर नहीं आएगा, नहीं, ठीक है। तो दूसरे के बी का उत्तर आएगा नहीं। क्वेश्चन नंबर तीन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तीन, तो इसमें क्वेश्चन नंबर तीन में क्या है, कोई वृत्त खींचिए और उसमें ये अंकित कीजिए। ए है जैसे आपके पास, जिसका केंद्र, उसका क्या होना चाहिए, केंद्र होना चाहिए। तो ए पार्ट में जो है वृत्त बनाना आपने, उसका केंद्र लिखना है ओ। और इसमें क्या है, बी में एक वृत्त खंड होना चाहिए। क्या होना चाहिए, वृत्त खंड। तो बी पार्ट में हम वृत्त खंड बना देंगे। तो ये यहाँ से ऐसे बना दो और ये लिख दो, तो ये यहाँ ए बी लिख दो और यहाँ ओ लिख दो, तो ये वृत्तखंड बन गया। ठीक है, ये लघु वृत्तखंड बना दिया हमने, ये दीर्घ वृत्तखंड है। ठीक है, फिर सी पार्ट में कहता है कि एक त्रिज्या खींचिए, तो सी पार्ट में मैं इसी का बना देता हूँ। सी पार्ट में का उत्तर जो हो जाएगा, एक त्रिज्या खींचनी है हमने, ये त्रिज्या मैंने खींच दी इसकी, तो आपने ये चित्र बनाना है। फिर डी पार्ट में है इसके अभ्यंतर में एक बिंदु, तो इसके अभ्यंतर में वैसे ये बिंदु ओ भी है, एक और बिंदु यहाँ लिख देते हैं हम पी, तो ये डी पार्ट का आंसर बन जाएगा। अगर हम कोई भी एक बिंदु इसके बीच में लगा देंगे तो ये हमारा डी का आंसर बन जाएगा, क्वेश्चन नंबर डी का आंसर। ठीक है, फिर ई पार्ट में देखो क्या पूछा इसने, एक व्यास, तो वृत्त बनाना है और उसका व्यास बनाना है, तो मैं इसी में ई पार्ट बना देता हूँ। तो ई पार्ट में देखो हम क्या करेंगे, इस त्रिज्या को पूरा कर देंगे, अगली ये पूरा एक व्यास बन जाता है। ठीक है, इस बिंदु की जरूरत नहीं है, ये पिछले क्वेश्चन में था। तो ये यहाँ पे बिंदु ओ लिख दो, इसका केंद्र है, और ये व्यास है ए बी, ए और बी, तो ये इसका आंसर आपने ऐसे बनाना है। फिर है एफ में उसके बहिर्भाग में एक बिंदु होना चाहिए। ठीक है, एक वृत्त बनाना है और उसके बहिर्भाग में, जैसे अब ये वृत्त बना लेते हैं, चलो दोबारा बना देता हूँ मैं। ई के बाद एफ पार्ट का है, हम एक वृत्त बनाएंगे और ये बिंदु ओ है, उसके बहिर्भाग का मतलब बाहर एक बिंदु लेना, यहाँ बिंदु पी ले लिया, तो ये आपने बनाना है ऐसे। फिर जी पार्ट में क्या होगा देखो, जी में इसने पूछा है एक त्रिज्या खंड बनाइए, तो इसी का बना देते हैं त्रिज्या खंड भी। तो त्रिज्या खंड में हम क्या करेंगे, ये त्रिज्या और ये त्रिज्या, दो त्रिज्याएं लेंगे और ऐसे डॉटेड कर लो, तो ये एक त्रिज्या खंड बन गया। यहाँ ए बी लिख लो, तो ये जी का आंसर आ जाएगा आपके पास, क्वेश्चन नंबर जी का आंसर। और एक चाप, एक चाप लगानी है आगे, एच वाला क्वेश्चन है जो, इसका आंसर पढ़ो। तो एच में हमने क्या करना है, एक वृत्त बनाना है और उसकी चाप लिखनी है एक। चाप का मतलब दो बिंदु, एक बिंदु यहाँ मैं ए लिख लेता हूँ और दूसरा बिंदु बी लिख देता हूँ, तो ए बी जो है इसकी चाप आ गई, ए बी, ठीक है, चाप आ जाती है। तो इस तरह से आपने एच पार्ट में लिखना है, इसका आंसर बनाना है। ठीक है बच्चों, अब चौथे क्वेश्चन देखते हैं। तो अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं तो आप इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के बटन को भी दबाइए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें और आप तक सभी वीडियो पहुंच सकें। ठीक है बच्चों, तो आगे है क्वेश्चन नंबर चार का आंसर। तो इसमें हमने बताना है सत्य और असत्य। तो क्वेश्चन नंबर चार में सत्य असत्य है, जैसे वृत्त के दो व्यास अवश्य ही प्रतिच्छेद करेंगे। ए पार्ट में है आपके पास वृत्त है, जो ये वृत्त है, इसके दो व्यास, दो व्यास का मतलब एक व्यास मैंने ये ले लिया केंद्र से होके जाता है, और दूसरा व्यास ये ले लिया, ये भी केंद्र से होके जाता है। तो ये दो व्यास आपस में कहीं ना कहीं ज़रूर मिलेंगे, तो ये सत्य है, तो सत्य या सही आएगा, ट्रू, ठीक है। और बी में क्या आएगा, वृत्त का केंद्र सदैव उसके अभ्यंतर होता है। अब ये बिंदु ओ है केंद्र, तो ये वृत्त के अंदर है, बीच में है, बाहर तो नहीं है, तो ये हमेशा अभ्यंतर में होता है, तो ये भी सत्य है या ट्रू है। ठीक है बच्चों, तो ये चैप्टर पूरा हो चुका है। इसमें चार ये यहीं तक एक्सरसाइजेज थी, तो आपने ये पूरी कर लेनी है। फिर नेक्स्ट चैप्टर पे हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद, जय हिंद।